नमस्कार मेरे छट पर खेती करने वाले किसान भाईयों। मैं आज आपको ऐसी जानकारी देना चाहता हूं। कि आज ये खाद बनाएं, आज वो खाद बनाएं, आज ये खाद बनाएं। तो सब के जंजट से मैं आपको बहुत जल्दी छुटकारा देना चाहता हूं। देखिए ये भारत सरकार द्वारा, इफको कंपनी का सगारिका, दुनिया का संपूण खाद, इसके अंदर दुनिया का सब कुछ है। ऐसी कोई चीज नहीं है, जो इसके अंदर नाओ, जो अठारा तरह के तत्त पौधे को चाहिए। वो सारे तत्त इस सगारिका में मौझूद है। और ये इफको कंपनी का सगारिका है, जो लिक्ट बेस है। इसका इस्प्रे आप कर सकते हैं। ये एक एकड़ के लिए है, जितनी फसल आप छट के उपर उगाते हैं, जो भी फसल आप छट के उपर उगाते हैं, उन सारी फसलों के लिए ये संपूर्ण खाध है। और micronutents है आप फूल वाले पौधों में फल वाले पौधों में सबजियों में आप किसी भी तरह की सबजियों में आप इसका इस्प्रे कर सकते हैं और इसको पानी में घोल कर भी डाल सकते हैं मतलब कहने का भाव यह है कि बेजडी कंपोजर के अंदर इसको आप सव लीटर बेजडी कंपोजर के अंदर अगर यह सागारिका का धाई स्वैमल पाइक है और इसलिए किसानों के लिए है जो छट में गाड़निंग करने वाले किसान हैं जो हम किसान ही कहेंगे जो एक bung मैं आपको दिखा देता हूं एक स pitches गया कशाननों के लिए एक एक लिए त gap करना होता है और यह समुद्री सहवाल से जो सबना होता है जो वनी हुई है यह समुद्री सहवाल से बनां अभना हुआ लुकेड है और ये 100% और्गनिक है सबसे अच्छी बात है ये 100% और्गनिक है और इसके अंदर सब कुछ है कापर जिंख है nitrogen है, phosphorus है, potassium है, magnesium है और सबसे ज़्यादा humic acid, gebrillic acid, सारे acid इसके अंदर मौझूज़ां जो ठारा तरह के तत, सोला तरह के तत, पौधे को चाहिए वो सब कुछ है, अब मैं आपको बताओं कि ये आपको लेना कहां से आप ifcobajar.com में जाएंगे, तो वहां पर भी आपको, इफको के साइड पे, आपको वहां से भी आप मंगा सकते हैं इसको, और ये आपके घर तक पहुंचा के 135 रुपए का आपको मिलेगा, लगभग, जो मेरा आइडिया है, क्योंकि मैंने तो इफको बजार से खरीदा था, जो इफको बजार, इनका सेंटर होता है, वहां से मैंने इसको मंगाया था, 135 रुपए जाके लेके आया था, दूसरी चीज मैं बताओं, दूसरी बिग्यान खतम, आप सर्सों की खली, आप 2 किलो सर्सों की खली, और एक सागारिका, सागारिका का लिपकेट ले लिजे, और 100 लिटर वेजडी कमपोजर, ओरिजिनल वेजडी कमपोजर, ओ डबलू डी सीजी से कहते हैं, ये ले लिजे, और ये इसके अंदर, गाय के गोबर के अंदर गाय के पेसाब के अंदर, जितने तरह के वैक्टेरिया हैं, यह सारे वैक्टेरिया इसके अंदर हैं, जितने भी गाय के गोवर के अंदर, गाय के मूत्र के अंदर, जितने वैक्टेरिया हैं, सारे वैक्टेरिया इसके अंदर हैं, आपको अलग से गाय के गोवर को घुलना, गाय की पेसाब को लाके डालना गाय की पेसाब का इस्प्रे करना कोई जंजट नहीं करना है आपको केवल ओरिजिनल वेस्ट डिकंपोजर किसी भी किसान से किसी भी किचन गार्टनिंग करने वाले के पास OWDC का ओल्जिनल कल्चर हो वो एमजोन में जो 20 रुपए का मिलता है वो नहीं ये जो OWDC जिसमें लिखा होता है ये वाला अगर कल्चर आप 10-15 ml किसी से मंगा लीजिए और ये जीवन भर मल्टिप्लाई होगा कुछ लोगों का कहना है ये मल्टिप्लाई नहीं होता है मगर मैं बहुत समय से इसका प्रियोग कर रहा हूँ तो मैं बराबर इसको मल्टिप्लाई करता हूँ और मैंने बहुत से किसान मित्रों को फिरी इसको देजा है और फिरी दिया भी है और उसका मैंने कोई वेजडी कमपोजर का चार्ज नहीं लिया है और उनके आँ भी ये बन के तयार हो रहा है मैं देख रहा हूँ कि उनके आँ भी बन के तयार हो रहा है बहुत सक्तिसाली है और आप क्या करें यह एक सागारिका और दो किलो सर्सों की खल 100 लीटर के ड्रम में वेजडी कमपोजर बना लीजे और बनाने के बाद उसमें भर दीजे ये एक 2500 एमल सागारिका डाल दीजे दो किलो सरसों की खल डाल दीजे और कीटाओं को मारने के लिए इसमें एक किलो नीम की खली डाल दीजे संपूर्ण खाद अब इसके बाद आपको किसी तरह की कोई खाद लेने की जरूरत नहीं है सारी खादें तयार हो गई और 21 दिन के लिए इसको आप छोड़ दीजे सुबह साम जब मर जी पुले तो आप इसमें एक डंडा एक बार चला दीजे नहीं तो आप इसको आइसा ही छोड़ जिए 21 दिन के बाद आप इसका प्रियोग करें क्योंकि ये भी जैविक है सागारिका भी कुछ लोगों का सवाल आएगा कि ये सागारिका डालने से इसके वैक्टेरिया तो नहीं मर जाएंगे नहीं बिलकुल नहीं मरेंगे क्योंकि ये भी जैविक है और जो वैजडी कंपोजर के अंदर जो वैक्टेरिया है उसका तो भोजन ही और्गनिक चीज है जैसे हम सर्सों की खल डालेंगे इसका भी वैजडी कंपोजर के अंदर जो वैक्टेरिया है वो सब इसका भोजन है इसको भोजन के खाके वो अपनी संख्या और बढ़ाएंगे बहुत अच्छा माइक्रो निट्रेंस बनेगा बहुत अच्छा इसके अंदर सब तत्तो पहने आपको बताया कि नीम के खल जरूर इसके अंदर डाल दें जिससे कभी आपके पौधों की मिट्टी में होने वाली जो वीमारिया है वो ना हो आप इसके बाद में जब ये बन के तयार हो जाए तो इसका एक लीटर निकाल कर और उसमें पांच लीटर छे लीटर पानी मिला कर आप उसको अपने पौधों में आप देंगे मिट्टी में देंगे और इस्प्रे भी कर सकते हैं, इसका एक लिटर निकाल कर, आप आपके पास छोटा वाला इस्प्रे पंप एक लिटर वाला है, तो उसमें आप 200 ml बिला लीजिए, उससे इस्प्रे करिए, अगर आपके पास 15 लिटर वाला पंप है, बड़ा वाला पंप है, तो आप उससे भी स्प्रे कर सकते हैं उसके इस्प्रे में आपको दो लीटर ये निकाल के डाल दीजिए और पानी भर दीजिए और इस्प्रे कर दीजिए इसको आप मिट्टी में भी दीजिए और इस्प्रे भी करिए 15 दिन के अंतर में करिए फिर आप अपने पौदों की ग्रोथ देखिए और उसके अंदर आप हरापन देखिए और किसी तरह का कीट यंत्रन के लिए आपने उसमें नीम की खल डाली हुई है इसलिए उसके अंदर सारी तरह से वेस्ट कंट्रोल हो जाएंगे जितने भी तरह के कीट होंगे उसे मैं इसके उपर एक वीडियो और बनाऊंगा इसका एक पोडेक्ट सागारिका का और आता है इफको कंपनी का वो मैंने मंगाया हुआ है मैं काफी समय से मेरे पास इस समय खतम है इसलिए जो मैंने दूसरा प यह सागारिका है 135 रुपए का 200 ml है और 100 पर्शन जैविक है अगर आप किसी बड़ी कंपनी का किसी इससे बड़ी तो भारत सरकार से बड़ी कंपनी नहीं है कोई मगर अगर आप प्राइवेट कंपनी का किसी का यह समुद्री सहवाल से बना हुआ सीवीड फेटलाइजर ज और इससे अच्छा नहीं हो सकता है इसलिए मैं आप से कहूंगा कि आप समुद्री सहवाल से बना हुआ सागारिका का इस्तमाल करें और रिजल्ट देखिए 135 रुपए का 200 ml पंद्रा इसको केवल एक लिटर पानी में 5 ml मिलाना है अगर आपको केवल इसी का स्प्रे करना है तो एक लिटर पानी में 5 ml आपको मिला के अपने पौधों में स्प्रे करिए और हम कहेंगे सरसों की खल और नीम की खल का वेश्टी कमपोजर के अंदर डाल कर अपने पौधों में स्प्रे करिए मिट्टी में डालिए फिर रिजल्ट देख लिए आप भी कहेंगे राजिय जी आपने संपूर्ण खाद मेरे को बता दी पूरी जानकारी मैंने आपको इसी वीडियो में दे दी जै हिंद जै भारत जै किसान